एक ऐसा मंदिर जहां शिव भी है और शक्ति भी। भारत का वो एकमात्र मंदिर है देवघर का बैद्यनाथ धाम। ये मंदिर द्वादश ज्योतिर्लिंगों में से एक है। इस द्वादश ज्योतिर्लिंग की सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये विश्व का इकलौता शिव मंदिर है जहां शिव और शक्ति एक साथ विराजमान है, इसलिए इसे शक्तिपीठ भी कहते हैं। पौराणिक कथाओं में वर्णित है कि यहाँ माता सती का हृदय कट कर गिरा था, इसलिए इसे हृदय पीठ भी कहते हैं। मान्यता है कि बाबा भोले के भक्त जब सावन में बाबा बैद्यनाथ मंदिर में कांवर लेकर आते हैं तो उन्हें शिव और शक्ति दोनों का आशीर्वाद मिलता है। इसलिए द्वादश ज्योतिर्लिंग बाबा बैद्यनाथ के मंदिर को शक्ति पीठ भी कहा जाता है। सावन के महीने में यहाँ लाखों श्रद्धालु भगवान भोले शंकर को जल चढ़ाने के लिए पहुंचते हैं। बाबा धाम की पौराणिक मान्यता के मुताबिक राजा दक्ष के महायज्ञ में शिव को नहीं बुलाए जाने पर माता सती नाराज हो गई थी। उन्हें अग्निकुंड में उन्होंने खुद को समाहित कर लिया था, जिसके बाद भगवान शिव क्रोधित हो गए और माता सती के मृत शरीर को अपने कंधे पर लेकर तांडव करने लगे। शिव के इस क्रोध से प्रलय आ जाता। ऐसे में भगवान विष्णु के चक्र से सती के शरीर के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए। जहां जहां भी शरीर का हिस्सा गिरा वो शक्तिपीठ कहलाया। देवघर बैद्यनाथ धाम में माता का हृदय कटकर गिरा था, इसलिए इसे शक्तिपीठ भी कहते हैं। इस नगरी में आने से शिव और शक्ति दोनों का आशीर्वाद मिलता है। यहाँ के पुरोहित बताते हैं कि यहाँ पहले शक्ति स्थापित हुई, उसके बाद शिवलिंग की स्थापना की गई। भगवान भोले का शिवलिंग सती के ऊपर स्थित है, इसलिए इसे शिव और शक्ति के मिलन स्थल के तौर पर भी जाना जाता है। यहाँ आने वाले सभी भक्तों की मनोकामना पूरी होती है। यहाँ आने वाले भक्तों को शिव और शक्ति दोनों का आशीर्वाद मिलता है। यही कारण है कि इसे मनोकामना लिंग भी कहते हैं। यहाँ सच्चे मन और श्रद्धा से मांगी गई सभी मुरादें पूरी हो जाती हैं। श्रद्धालु बताते हैं कि ये विश्व का इकलौता मंदिर है जहाँ पर शिव और शक्ति दोनों एक साथ विराजमान है और इसीलिए इसकी महिमा इतनी ज़्यादा अपरंपार है। इसीलिए लोग हजारों की संख्या में देवघर आते हैं और अपनी मनोकामनाएं जो हैं वो मन में लेकर भगवान भोले और सती यानी कि शक्ति के सामने अपनी मुरादें रखते हैं, जो कि पूरी भी हो जाती हैं। इसलिए श्रद्धालु जब बाबा धाम आते हैं तो जल का एक पात्र शिवलिंग पर भी अर्पित करते हैं और दूसरा माँ पार्वती पर अर्पित करते हैं, यानी कि पार्वती मंदिर में अर्पित करते हैं। श्रद्धालुओं के मुताबिक यहाँ पर मांगी गई उनकी सारी मुरादें अभी तक पूरी हुई हैं और मनोकामना है कि अगर आप भी देवघर जाते हैं और वहाँ पर जो है शिव और शक्ति दोनों की आराधना करते हैं तो आपकी भी तमाम मनोकामनाएं पूरी हो जाएं।